Amarnath Yatra से ठीक पहले Pakistan की एक और साजिश का पर्दाफाश हो गया है। आज जम्मू संभाग के Doda जिले से जम्मू शहर के लिए एक बस आ रही थी, जो कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं, और जजर कोटली के पास, यानी कि जम्मू जिले के जजर कोटली के पास जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग पर इस बस को रोका जाता है और जिस प्रकार से वहां पर नाका लगा था और रूटीन में इस बस की जो है चेकिंग की गई, लेकिन चेकिंग के बाद इस बस के अंदर से जिलेटिन स्टिक्स पाए गए, विस्फोटक पदार्थ पाए गए और बाद में इस बस को पुलिस ने यहां जजर कोटली के पुलिस थाने लाया और साथ ही में इसमें से कुछ लोगों को फिलहाल डिटेन किया गया है, उनसे पूछताछ की जा रही है। लेकिन जिस प्रकार से Pakistan लगातार इस फिराक में लगा है कि jammu Kashmir को Amarnath Yatra के आसपास वो दहलाए, एक, एक और साजिश का पता लगा है, लेकिन हमारे सुरक्षा बलों ने एक बार फिर Pakistan की जो साजिश है उस पर पानी फेर दिया है। दरअसल तीस जून से श्री अमरनाथ जी की यात्रा शुरू होने जा रही है। इसको लेकर समूचे jammu Kashmir में हाई अलर्ट है। खुफिया एजेंसियों की तरफ से भी रिपोर्ट है कि आतंकवादी और Pakistan इस फिराक में लगे हुए हैं कि यात्रा को किसी तरह वो निशाना बना सके, लेकिन जिस प्रकार से सुरक्षा कड़ी की गई है, कई ऐसी साजिशें जो हैं जो Pakistan ने रची है उन पर सुरक्षा बलों ने पानी फेर दिया है। और आज सुबह भी जिस प्रकार से ये बस Doda जिले से जम्मू शहर की तरफ आ रही थी और जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग पर जजर कोटली इलाके के पास नाके के पास इसको रोका गया, इस बस की तलाशी की गई और इस बस के अंदर से जिलेटिन स्टिक्स पाए गए। तुरंत उसके बाद जो है बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड जो है उसको बुलाया गया और जो जिलेटिन स्टिक्स थी वो उसने जो jammu Kashmir पुलिस के पुलिसकर्मी और जो बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड यहां पहुंचा, उन्होंने जिलेटिन स्टिक्स को जो है निष्क्रिय कर दिया, यानी कि जो विस्फोटक पदार्थ थे उनको निष्क्रिय कर दिया गया और जम्मू पुलिस को एक बहुत बड़ी सफलता मिली। तो साफ तौर पर इस समय jammu Kashmir में हाई अलर्ट है और Pakistan इस फिराक में लगा हुआ है कि Amarnath Yatra के आसपास jammu Kashmir में शांति भंग की जाए, लेकिन एक बार फिर jammu Kashmir पुलिस ने Pakistan की साजिश पर पानी फेर दिया है। वीडियो जर्नलिस्ट नीरज कुमार के साथ मैं सुनील भट्ट, जजर कोटली, जम्मू, Aaj Tak.